Good morning one and all. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे fever के बारे में। Fever आप सभी के क्वेश्चंस हैं, आप सभी के कमेंट्स हैं वीडियोस में। सर गले के दर्द के साथ में बुखार भी आ रहा है। अब बुखार है क्या, इसका normal temperature कितना होना चाहिए, शाम के समय टेम्परेचर कितना होना चाहिए, ये डिपेंड करता है कि आप किस जगह से टेम्परेचर ले रहे हैं, यानी कि ओरल है, एक्सिलरी है या फिर रेक्टल है। हालांकि रेक्टल टेम्परेचर कोई नहीं लेता, लेकिन एक्सिलरी और माउथ के द्वारा जो टेम्परेचर लेते हैं इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इससे पहले हम समझते हैं fever क्या है और ये क्यों ज़रूरी है, fever आना भी क्यों ज़रूरी है। Fever है क्या? जब भी हमारे बॉडी में, हमारे शरीर में कोई ऐसे सेल्स जाते हैं या ऐसे पैथोजेंस जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होते हैं। मान लीजिए एक एग्जांपल के तौर पर मेरे पास एक बहुत बड़ा घर है, इस घर के बाहर मैंने सिक्योरिटी गार्ड खड़े किए हुए हैं चार। अगर मान लीजिए चार सिक्योरिटी गार्ड खड़े हुए हैं और वहाँ पर अगर कोई छः बंदे ऐसे आते हैं जो उनसे भी ज़्यादा हट्टे कट्टे हैं, मोटे हैं, और अगर वो छः लोग हमारे चार सिक्योरिटी गार्ड को मारते हैं, पीटते हैं, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, वहाँ पर थोड़ा बहुत कचरा इकट्ठा होने लगेगा। कचरा यानी कि डंडे भी टूटेंगे, कुछ जो उनके पास चीज़ें हैं वो भी टूटेंगी। तो यहाँ पर ऐसी कंडीशन में हमारे cytokines जो होते हैं वो रिलीज़ होते हैं। cytokines जैसे इंटरल्यूकिन्स वगैरह है, ठीक है, इंटरफेरॉन है, ये जब रिलीज़ होते हैं तो हमारे ब्रेन को, हमारी बॉडी को सिग्नल जाते हैं, जो टी लिम्फोसाइट्स है, वी लिम्फोसाइट्स है या फिर मस्ट सेल्स हैं, ये क्या करती हैं, इनको ज़्यादा रिलीज करती हैं। क्यों? क्योंकि हमें छः लोगों से बचाना है। किसको? हमारे चार गार्ड्स को। अब जब चार गार्ड्स बाहर खड़े हैं, छः लोग उनको मार रहे हैं और हम भीतर से क्या करेंगे, दो चार गार्ड और भेजने की कोशिश करेंगे। तो हमारा शरीर एज It is यही काम करता है। जब भी हमारे शरीर में कोई पैथोजन जाता है, ऐसी चीज़ जाती है, एलर्जी जाती है, जब हमारा शरीर उसे ख़त्म करने के लिए हमारी जो इम्यूनिटी होती है उसको रिलीज करता है, जैसे वी लिम्फोसाइट्स है, मस्ट सेल्स है, और यहाँ पर ये cytokines रिस्पॉन्स करते हैं। तो fever क्या है? Response to cytokines and acute phase protein. Acute phase protein और cytokines हमने समझ लिया है, लेकिन एक्यूट फेज प्रोटीन क्या है? जब भी हमारे शरीर में inflamation होता है, सूजन कहीं आती है, जैसे हार्ट में, जॉइंट्स में, तो एक सी आर पी नामक एक प्रोटीन बढ़ता है। क्यों बढ़ता है? क्योंकि ये सर्कुलेटरी जो वॉल्यूम होता है इसका थोड़ा सा बढ़ जाता है, क्योंकि inflamation हो रहा है। तो जब भी शरीर में कोई पैथोजन जाएगा, कोई ऐसी, अ, हानिकारक सेल्स आएंगे या फिर हानिकारक ऐसे वायरस या बैक्टीरियाज आएंगे, तो ऐसी कंडीशन में वहाँ पर सूजन होगी, बुखार आएगा। जब सूजन होगी तो inflamation होने की वजह से बुखार आता है, वहाँ पर कुछ सारी चीज़ें इकट्ठी होती हैं, एक दूसरे से फाइटिंग होती है, है ना। मस्ट सेल्स जो है हमारे, लिम्फोसाइट्स है, इम्यून सिस्टम जो है वो हमारा फाइट करता है अगेंस्ट वायरस एंड बैक्टीरिया जो पैथोजेंस हैं, ठीक है। ये हो गया fever वाली बात। अब हम बात कर लेते हैं normal temperature कितना होना चाहिए। normal temperature जब भी आप लेते हैं तो मॉर्निंग की हम बात करेंगे। मॉर्निंग में अगर आप टेम्परेचर ले रहे हैं तो आपका टेम्परेचर होना चाहिए 98.6 फ़ारेनहाइट। 98.6 फ़ारेनहाइट का मतलब होता है 37 डिग्री सेल्सियस। अगर मान लीजिए हम इवनिंग में इसी टेम्परेचर को लेते हैं तो इवनिंग का जो टेम्परेचर होना चाहिए 99.6 फ़ारेनहाइट, इसका मतलब होता है 37.5 डिग्री सेल्सियस। अगर इससे ऊपर जा रहा है वो टेम्परेचर आपका तो आपको fever है थोड़ा सा। अब हम बात करें कि हाई fever कब कहेंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार कब कहेंगे। जब भी किसी मरीज का टेम्परेचर 103 डिग्री, 102, 103 डिग्री से ऊपर जाता है तब ऐसी कंडीशन में हम किस इसे कहते हैं हाई fever. ठीक है, अब इससे भी ज़्यादा जाता है तो फिर एक अलग रीज़न होता है। हो सकता है पेशेंट को बहुत ज़्यादा infection हो, बैक्टीरियल infection हो, वायरल infection हो, या अदर कोई प्रॉब्लम हो, कोई चोट लगी हो मरीज को, या फिर कोई और प्रॉब्लम हो। अगर मान लीजिए आपने ओरल टेम्परेचर लिया तो हमेशा ध्यान रखिए ओरल टेम्परेचर एक्सिलरी टेम्परेचर से ज़्यादा होता है। जैसे हमने टेम्परेचर मुंह के द्वारा लिया, हमने जो thermometer है thermometer से हम टेम्परेचर चेक करते हैं, इसे अगर हम मुंह में लगाते हैं जीभ के नीचे, टंग के नीचे, तो यहाँ का टेम्परेचर थोड़ा सा नॉर्मल ही बढ़ा हुआ होता है। अगर इसी टेम्परेचर को हम एक्जिला से लें तो एक्जिला का टेम्परेचर मुँह के टेम्परेचर से कम होता है। मान लीजिए आपने एक्जिला का टेम्परेचर लिया, एक्जिला का टेम्परेचर थोड़ा सा कम आया, आपने क्या सोचा कि आप, आपको fever नहीं है, लेकिन अगर आप मुंह का टेम्परेचर लेंगे तो ऐसी कंडीशन में मुंह का टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा आ सकता है, तो घबराने की बात नहीं है। normal temperature हमने सीखा है, fever क्या है, क्यों ज़रूरी है, ये भी समझा है। Fever आएगा तो हमारा बॉडी जो होता है वो रिस्पॉन्स करता है, यानी कि हमारा शरीर जो है किसी भी वायरस को, किसी भी बैक्टीरिया को, किसी भी पैथोजन को ख़त्म करने में हेल्प कर रहा है। ठीक है, रिसेंटली बुक की बात करें तो यहाँ पर 100.4 फ़ारेनहाइट जो कि 38 डिग्री सेल्सियस होता है, इसको भी नॉर्मल की कैटेगरी में रखा गया है। अगर इससे ज़्यादा पेशेंट को बुखार आता है तो fever होता है, लेकिन ये रिसेंटली है। जो पहले मैंने डाटा बताए हैं वो डाटा अभी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो ज़्यादा डाटा भी चल रहे हैं, उन्हीं डाटा के बेसिस पर हमें पेशेंट को देखना है कि fever है या नहीं है। सुबह का जो टेम्परेचर है 98.6 फ़ारेनहाइट है, इवनिंग का जो टेम्परेचर है 99.6 फ़ारेनहाइट है। I hope कि fever के बारे में आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब हम बात कर लेते हैं कि fever को ठीक कैसे किया जाए। नॉर्मली अगर शरीर में कोई थोड़ा बहुत infection होता है तो अपने आप ये दो घंटे तीन घंटे में उतर जाता है। मलेरिया में आता है, मलेरिया का आपको ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। टाइफाइड में आता है, टाइफाइड में का जो ट्रीटमेंट है वो आपको प्रॉपर लेना पड़ेगा, या फिर शरीर में कोई भी ऐसा infection है जिसकी वजह से बुखार आ रहा है तो आपको प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। कई ऐसे मरीज़ हैं जिनको गले में दर्द है, गले में कुछ अटका सा है, गले में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो उनको आज से एक दो महीने पहले नहीं थी। वो हो सकता है थोड़ी चिंता भय की वजह से हो। टेंशन को कम कीजिए, भय को कम कीजिए, जिससे आपके बॉडी नॉर्मल आएगी। योगा कीजिए, मेडिटेशन कीजिए। अगर किसी मरीज को बुखार नहीं उतर रहा है तो उसको Cold Sponging कराते हैं। बच्चों में भी Cold Sponging करा सकते हैं और बड़ों में भी Cold Sponging. Cold Sponging का मतलब होता है, मान लीजिए एक हमने रूमाल लिया, रूमाल को थोड़े ठंडे पानी से भिगो भिगो के उसके सर पे, माथे पर रखना है और जो छोटे बच्चे होते हैं उनको हाथ और इवन चेस्ट जो है उसको भी हम Cold Sponging कराते हैं। सो आई होप ट्रीटमेंट इसमें लेने की ज़रूरत नहीं होती ज़्यादा। अगर कोई infection की वजह से fever है तो ट्रीटमेंट आपको लेना पड़ेगा। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। पिछली वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हैं, थ्रोट से रिलेटेड थ्रोट प्रॉब्लम्स है, गले में कुछ अटकना है, गैस बनना है, गैस का दर्द है या चेस्ट का दर्द है, क्या सारी प्रॉब्लम्स हैं, सारी वीडियोज़ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लिंक आपको वहाँ पर दी हुई है। बारीकी से सारी वीडियोस देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो हो। आशा करता हूँ वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, take care, thank you for watching.